नमस्कार दोस्तों, भारत में आपने कभी ना कभी बवासीर शब्द का एडवर्टाइजमेंट जरूर देखा होगा, पर मुझे लगता है जिस हिसाब से भारत का एजुकेशन सिस्टम है उस हिसाब से कईयों को तो इसके बारे में थोड़ी सी भी जानकारी नहीं होगी। आज आपको इसके बारे में ढंग से ही बता देते हैं। बवासीर जिससे इंग्लिश में piles कहा जाता है, लेकिन मेडिकल्स में इसे हेमोराइड्स कहते हैं। एक ब्लड वेसल्स से जुड़ी हुई बीमारी जिसमें गुदा द्वार की ब्लड वेसल्स यानी बिंस फूलकर सूज जाती है और बाहर की ओर प्रोटेट हो जाती है, मतलब बाहर की ओर लटक जाती है, अपने स्किन से बाहर लटक जाती है। चलिए आपको ढंग से बताते हैं इसके बारे में। देखो, आप शरीर में कहीं पर भी प्रेशर लगाओ आपके बिंस पर भी लगेगा, यानी खून की नसों पर, तो प्रेशर की वजह से बिंस भी बाहर की और स्किन की तरफ दिखना शुरू हो जाएगी। विंस क्या होती है? विंस वो ब्लड विशेष होती है जो टिश्यूज से ब्लड को दोबारा से हार्ट की तरफ ले जाती है ऑक्सीजन लेने के लिए। आप ध्यान दिए होंगे, जब भी आप मल त्याग करते हैं उस समय ज़्यादा अगर आप जोर लगाते हैं, मतलब प्रेशर लगाते हैं, और सोच के समय कई सालों तक आप ऐसा करते ही रहते हैं, तो इन कारणों से हमारे गुदा द्वार पर मौजूद बिंस जो खून को दोबारा से हार्ट की तरफ ले जाती है ऑक्सीजन लेने के लिए, वो फूल जाती है और बाहर क्यों स्किन की तरफ दिखना शुरू हो जाती है। बहुत लंबे समय तक अगर ऐसा हुआ तो ये फूल कर स्किन से बाहर लटक भी सकती। और इन बिंस के अंदर जब ब्लड इकट्ठा होने लगता है, अब क्योंकि इसमें ब्लड इकट्ठा होने लगता है इसलिए व्यक्ति जब बहुत जोर लगाकर मल त्याग करता है तो ऐसी कंडीशन में नसें फट जाती है और बिल्कुल पिचकारी की तरह खून की धार बहती है। इसे उसी वक्त इस, इस कंडक्शन को हम लोग piles कहते हैं। देखिए, हमारे गुदा द्वार में रबर बैंड की तरह होती है जो हमेशा क्लोज में रहती है, केवल शॉर्ट्स के वक्त ये खुलता है और बाकी समय बंद रहता है। इसे स्पिंटर कहते हैं। अगर ये बवासीर इस स्पिंटर के ऊपर होता है अंदर की ओर तो इसे इंटरनल piles कहते हैं। यह बाहर की तरफ हो जाता है तो इसे एक्सटर्नल piles कहते हैं। अब ये प्रेशर दरअसल लोग जब डोमिनल एरिया की लगा जो उनके एनएस की ब्लड फूल जाती है, जब हम शौच करते वक्त बहुत ज़्यादा ताकत लगा लगा या जब हम कोई बहुत ज़्यादा भारी सामान उठाते हैं, तब अगर आपको कब्ज रहता है तब तो आप दम लगाओगे ही लगाओगे। एक जगह पर अगर आप बहुत देर तक बैठे रहते हो तो उस समय नसों पर प्रेशर पड़ता है। मोटापा, प्रेगनेंसी, एनल इंटरकोर्स, अगर वेजाइनल डिलीवरी हो तो इन सब चीज़ों में व्यक्ति को बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है। अपने लोअर अबडोमिनल एरिया में और क्या-क्या कारण हो सकता, क्या-क्या कारण हो सकता है। जब व्यक्ति को बहुत ज़्यादा डायरिया होता है, लूज मोशन, तब भी लोगों को बवासीर हो सकता है, क्योंकि डायरिया में कुछ ऐसे गैस्ट्रिक एसिड होते हैं जो सीधे स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में आते हैं, एनएस के इनर लाइनिंग को डैमेज करना शुरू कर देते हैं। ये कारण भी एनएस के ब्लड वेसल्स में इन्फ्लेमेशन को पैदा कर सकते हैं और व्यक्ति की ब्लड वेसल सूज जाती है, फूल जाती है और बाहर की तरफ निकल जाती है। देखिए, असल में इंटरनल piles में पेन नहीं होता है, एक्सटर्नल piles में ही लोगों को दर्द और जलन होता है। अगर किसी को बवासीर के साथ बहुत तेज दर्द और जलन होता है तो इसका मतलब है कि बवासीर के अलावा व्यक्ति को एनल फिशर हो गया है, मतलब गुदा द्वार के इंटरनल स्किन का कट कॉन्स्टिपेशन की वजह से या डायरिया में मौजूद जो कुछ गैस्ट्रिक एसिड होते हैं, वाइल वगैरह एनल या सेक्स फिर इन्फ्लेमेशन की वजह से दरअसल एनएस की इंटरनल लाइनिंग में फिशर हो सकता है, हल्का सा क्रॉक बन जाता है जहां से खून निकलने लगता है और दर्द भी होता। असल में कब्ज के कठोर मल की वजह से वहां की स्किन छिल जाती है। पर याद रहे, जरूरी नहीं है कि व्यक्ति को बवासीर हो तभी व्यक्ति को एनल फिशर हो सकता है। तो दोस्तों ये थी एक नॉलेज वाली वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को like share और subscribe जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नॉलेज वाली वीडियो के साथ। धन्यवाद।